ज़ाता बीजर कर दो अधो मैंने तो चुर्ट की तरफ का डर्वाजा है लागे की तरफ की तरफ नीचे नहुत पकियों उपर की तरफ के साइद साइद एक रास्ता जा रहा है जो सीधा सॉसर्दी गुरिथा कि चलिए हम उसी रास्ते से सहसर बाव मंदिर की तरफ चलते हैं कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि के पूर्म कौने में दो मंदिरों का समुष बहु के मंदिर के रूप में बड़ाव है छोटा मंदिर से लिया जाता है मंदिर के नाम की उत्पत्ति सहस्त्र बाहु नाम से संभावी थे जिसका अजार बुझाओं से बाद में यह सास बहु नाम से जाना जाने लगा प्रातात्युई वैभव एवं गौरपुन परिंप्राओं के अनुशार इस मंदिर का निर्माण कच्चप घाच सासकों के द्वारा कराया गया था मंदिर का निर्माण राजा रतनपाल द्वारा प्रारम किया गया था जो राजा महिपाल के सासनकाल में एक हजार तिरानवे में पून हुआ, पून रूप से विक्षित मंदिर का निर्माण पंक्तिबद रूप से उत्तर दक्षिन दिसामें हुआ, इसमें गर्भ ग्रह, अंत्राल, महामंडप तथा अर्ध मंडप दक्षिन से उत्तर की ओर हैं, और समरद नकासिकार, स्थम्भ त तकेंद्रिय सभागार की छत तीन ओर से द्योडी द्वारा गिरे हुए हैं तता बाहिय दीवारें ज्यामित्य पुष्पाकिर्थियों पशुपक्षियों गज नर्तक संगीतकार और क्रश्ण इला के सुंदर द्रस्टों से परिपून हैं छोटे मंदिर की बाहिय दीवारें भी इसी प्रकार चित्रित हैं इस मंदिर में एक लगू केंद्रिय सभागार वे प्रकोष्ट भी है बड़े मंदिर के मुक मंडप में लगे प्रस्तर अभिलेक से मंदिर के निर्मान धार्मिक समुदाय धार्मिक कर्मकांड एवं मंदिर के राजस्व के वारे में जानकार यह मंदि बगवान जिश्यों को समर्बित्ता इस मंदिर को बःवान विष्णो के नाम शैसरबाव के नाम पर शैसरबाव मंदिर कहा गया था वारतवान में यहाँ दो मंदिर हैं एक फूटा मंदिर है और एक बड़ा मंदिर है दोनों की नकासी बहुत सुंदर और देखने यूग्य है तो मंदिर कहने के नाम पर जो दो क्योजंतिया यहां पर चलिते हैं एक क्योजंति के अमुशार कच्छप्राशा सक्माहिपाज की जो रानी थी उन्होंने अपनी सास के मंदिर में पूजा करने से मना कर दिया जिसके कारण उसने अपना दूसरा मंदिर बनवाया कुछ लोग कहते हैं कि जब कच्छप्राशा अपनी राणी को लेकर कर आए तो उन्हें यहां पूजा करने के लिए सास ने मना कर दिया तो राणी ने अपने लिए एक मंदिर बनवाया और सम्मान में सास का सम्मान रखते कि उन्होंने इस मंदिर को छोटे आकार में बनाया लेकिन उसकी उचाई बड़े मंदिर के लड़ बड़ बराबर ही है आईए देखते हैं सास बाहू का मंदिर या सहस्र बाहू मंदिर और यहां आप देख रहे हैं कि अभी आपको जो आपने एक स्क्रिप्टर दिखाया था उसमें लिखा था कि इस मंदिर को मौम्डंस के द्वारा नुक्सान पहुंचाया गया था और यहां पर आप छोटी मूर्थी देखें या बड़ी मूर्थी देखें योगी मूर्थी देखेंगे वहां को खंडित मिलेगी खंडित का मतलब है उसका कोई ना कोई अंग पूलता हुआ आपको आवस्य मिलेगे तो फिर भी आज भी है हमारी सरकाल द्वारा शुरक्षी धरोहर के रूप में है तो हम आपसे कहेंगे कि आप आपको आवस्य देखें मंतिर में जाने पर गार्ड तथा अन्ने लोगों सी ज्यानकारी मिली कि इससे उपर एक मैप बना हुआ है एक नक्षा से बना हुआ है तो हम भी वहां पहुंचे लेकिन यह चड़ने का रास्ता बड़ा कठीन है खतरनाक है इसमें जरा से अगर हाथ फिशला या पैर फिश प्रणार हुआ है इसलिए हम आप से कहेंगे कि आप उपर चड़ने के का जोखम ना लें और हम वीडियो आपको दिखा रहे हैं उसी को देखें और होजें और आनंद लें कि अ कि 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 ऐसे कि आपसाओ राया हुआ है कि अ कि हो प्यां हो अ जाहीं है हुआ है ही है आ है एक सब्सक्राइब इस वन्य निया रखी अभी कि अबनाया हुआ है कि यहां परी पर्ची है कुछी दिरुपी निखा दें जो मोरके हैं और यह चुपोर एक कि यह मैं जो किसी बच्चे ने बाद में दिया इसमें और यह आपको भुड़ा साफ नजरा रहा होगा और सी के साथ यह कुछ लिखा हुआ है जो दूसरी बासा में है कि नहीं आ रहा है कि कुछी तरीके से यहां भी कुछ दिखा हुआ है कि आप देखें यह मंदिल को दर्शाता है और यह भी बुरा है जो दौनका हुआ दिखाए देरा है यहां पर भी कुछ लिखा हुआ है इस पर दिखाए शिदी संबत दिखाए बड़ यहां बड़ा है जान सब बढ़ा हुआ है जान बड़ा हुआ है यहां भी कुछ थे अलग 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 दर्शे की पूर्पस्तियां अगेरा बने हुए है कि दिखाए दे रहे हैं तो दिखाए दे रहे हैं कि अधिक वश्था समझ नहीं आरे कि किसी इसको शो कर रहे हैं कि शायद कि आप लोग इस्वेवस्था का कुछ बोल खूण सकें कुछ बता सकें कि आपको निखाने का प्याज क्या है और हम इस वक्त काफी उपर कि यह प्रूट्रों चमगाद्रों की विस्ठा यह हैं लेकिए शाती आभी ओट्प्या भी बनी नहीं है कि अग्या आप देख रहे हैं कि अग्या वस्था कि अ बहुत सिंदर कि अशिए कि शास बहुं का मंदिर नाम दिया गया कि देखा तो शायद ये पूरे महल का पूरे महल का ये हिस्षा रहा हो या नक्षा रहा हो जो अभी प्लाद समझ्षेवा है चलिए अब क्या है कि इसी आसे रहनी देती है जितना समंद में आता में इसके हैं और आप अगर इसे खोज शक्ते हैं सकते हैं से लेक प्रयाश करते हैं तो अच्यट बश्युदि को बोड़ा कि दक रहे हैं जैसा कि हमने पोटे कीस्वश मंदिर आपके में जो बावन हम्रे वाला इन हम दिखाता है और इसके पर वही जल निकास रवस्था रही हुए यह दिखांगे प्रियास करें लुकिन महांद नहीं जाएं दिखेंगे अधिकरें अधिकरें आप यह जो मंदिर देख थे हैं छोटा मंदिर है या बहु का मंदिर है जो आप शैसर बावु से हम आपको दिखा रहे हैं इसका जर प्रहों हुए झाल टिर्ट झाल क्या करती हो मी? कुछ समय पहले हमने बताया था कि यह मंदिर भगवान विष्णू को समर्पित है और हमें ऐसा मैसुस हुआ कि यह बहु देव मंदिर था जिसमें भगवान विष्णू मुख्यदेव थे तता बीच में मद्य में भगवान संकर के शिवलिंग के स्थापना की भी जगे थी ज कि यह दियां आपको हमारी प्रस्तित अच्छी लगी तो क्रपया सब्स्क्राइब तता लाइक अवस्य करें वीडियो देखने के लिए एक बात रिर से धन्यवाद आपका अपना ओम जितेंदर शिंग तोमर सायक बिनीदा तोमर एवं कोशी कुमर थेंक्स फूर वाचिंग आवर चैनल यॉर्स ओम जितेंदर शिंग तोमर